Hello gentleman cadets and ladies, my name is Aryan और आज मैं आप लोगों को लेके आ चुका हूँ लेक्चर नंबर 14। इंडियन हिस्ट्री पढ़ रहे हैं हम। इंडियन हिस्ट्री की सीरीज में हमारा ये लेक्चर नंबर 14 है, ठीक है। और आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो है political organisation before INC and foundation of INC, ठीक है। कंटेंट में हमें क्या क्या पढ़ना है? Land land holder society, Bengal British India society, British Indian Deccan association, Madras Bombay East Poona India Indian Bombay Madras and foundation of Indian National Congress. ये बहुत एक आइकॉनिक फोटो, बहुत iconic photo Indian National Congress की डेलीगेट्स की, ठीक है। तो आज जो हम जो पढ़ने जा रहे हैं ना, बेसिकली गाइस स्टार्ट करने से पहले कुछ बातें बताना चाहता हूं, वो ये कि देखो आईएनसी बनी 1885 में, इंडियन नेशनल कांग्रेस की फाउंडेशन होती है 1885 में, ठीक। उससे पहले कुछ एसोसिएशन थी, कुछ एसोसिएशन थी जिन्होंने आईएनसी मतलब जो जो ऑब्जेक्टिव इंडियन नेशनल कांग्रेस का था वो उन एसोसिएशन से भी रिलेटेड था। वो कुछ एसोसिएशन ने ये पहल पहले ही कर दी थी, ठीक है। तो कुछ एसोसिएशंस के बारे में पढ़ना इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि पीवाईक्यू पूछा गया है कि ये एसोसिएशन ऐसा आपको दे देंगे कि land holder society, Bengal British India, ऐसे चार दे देंगे, फिर उनके सामने उनके ईयर लिख देंगे, ठीक है, फिर उनको क्रॉस करने का आ जाएगा, फिर ऑप्शन बन जाएगा ए बी सी डी, ठीक है। इसलिए हमें इनके बारे में पढ़ना थोड़ा जरूरी बन जाता है। तो देखो जो इंडियन नेशनल कांग्रेस थी ना, जो इंडियन नेशनल कांग्रेस थी, ठीक है, इंडियन नेशनल कांग्रेस तो 1885 में बन गई थी, ठीक है, ठीक है। देखो इसमें लिखा है Indian National Congress was formed 1885, however there were many political organisation. उससे पहले कई पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन थी, ठीक है, ठीक है, आईएनसी से पहले कई पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन थी जो डोमिनेट कर रही थी nineteen century, half of the nineteen century dominate कर रही थी वो एसोसिएशंस, ठीक है, ठीक है, जो भारत में क्या कर रही थी, उसी ऑब्जेक्टिव को आगे बढ़ा रही थी जो आईएनसी का बाद में जाके ऑब्जेक्टिव बनता है, समझ रहे हो, ठीक है। तो जो सबसे पहली थी इसमें वो थी आपकी land holder society. Land holder society जो जमींदार द्वारा स्टार्ट करी गई थी, बंगाल के जमींदार थे इसमें बेसिकली। 1838 में फाउंड होती है, ठीक है, जमींदारी एसोसिएशन के नाम से, बट इसको लैंड होल्डर सोसाइटी भी बोला जाता है। देखो इसमें लिखा है to establish a safeguard the interest of interest of landlords, ठीक है। लेकिन जो लैंड होल्डर सोसाइटी है उसका जो ऑब्जेक्टिव था, जो उसका एम था, वो क्या था, लिमिटेड था, ठीक है, ठीक है। क्यों लिमिटेड क्यों था, क्यों? क्योंकि वो लैंड होल्डर्स के ही, लैंड लॉर्ड्स के ही क्या डिमांड्स को क्या कर रही थी, कवर कर रही थी, और किसी पहलू या सोसाइटी के और किसी पार्ट को वो कवर नहीं कर रही थी, समझे।
लैंड होल्डर सोसाइटी ने जो मेथड अपनाया था अपना, वो कि, किस तरह का मेथड था? वो था constitutional agitation for redressal of grievances and mark the beginning of the organised political activities. मतलब जो लैंड होल्डर सोसाइटी थी उनका मेथड जो था वो एक कॉन्स्टिट्यूशन बेस्ड था कि कॉन्स्टिट्यूशन के तरीके से, जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है उस तरीके से हम क्या करेंगे, अपनी ग्रीवेंसेस मतलब अपने दुखियाड़े जो उनका दुख था उस चीज को हम आगे रखेंगे, जो कौन फेस कर रहा है, लैंड होल्डर्स। आया समझ में? ठीक है। नेक्स्ट थी बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी। ठीक है, ये 1843 अप्रैल के महीने में ये बनी थी। ठीक है, ये एक और पॉलिटिकल एसोसिएशन थी, कहाँ की? बंगाल की। ठीक है, बाद में इसका नाम बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी, ये नाम याद रखना, इस नाम से भी पूछ लेता है। ठीक है, ठीक है, तो इस नाम से ये जानी गई। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? The collection and the dissemination of information relating to the actual condition of the people of British India. जो कंडीशन है ब्रिटिश के एरा में इंडियंस की, उस चीज से रिलेटेड जो भी चीज हो रही है, वो उनके क्या दर्द है, क्या दुख है, वो उनका एकमात्र ऑब्जेक्टिव था। समझे? तीसरी जो बनी आपकी, तीसरी बनी आपकी British Indian Association, British Indian Association of Calcutta, 1851, 1851। ठीक है, 1851 में ये फॉर्म होती है। बाद में इसको ना मर्ज कर दिया जाता है किसके साथ? Bengal British Indian Society and the Land Holder Society के। बाद में जाके ये क्या बन जाती है? British Indian Association of Calcutta. ठीक है, it was established to convey Indian grievances. मैंने ग्रीवेंसेस मतलब उस दिन भी बताया था आप लोगों को, ग्रीवेंसेस मतलब होता है दुख। ये बनाई गई थी बेसिकली जो इंडियंस के दुख थे, जो भी उनकी तकलीफ थी, वो ब्रिटिश गवर्नमेंट तक पहुँचे। तो ये एसोसिएशंस क्या काम कर रही थी ना गाइस, ये एसोसिएशन बेसिकली ना एक ब्रिज का काम कर रही थी इंडियंस और ब्रिटिशर्स के बीच में, जो बाद में जाके आईएनसी ने भी वही काम किया, जिसपे एक बहुत फेमस थ्योरी आती है जिसने आपका नाम सुना होगा, सेफ्टी वेल, सेफ्टी वेल थ्योरी। आगे पढ़ेंगे हम उसके बारे में। It suggests various reforms in company upcoming charter like need for the establishment of the separate legislature, separation of judicial function from executive function, salaries of higher officer to reduce, abolition of abkari, salt duty, stamp duty. इस तरीके की जितनी भी चीजें थी, इनका ये मानना था कि कंपनी क्या लेके आए, इस तरह के चार्टर और एक्ट्स लेके आए जिसमें हमें ये सारी चीजें मिल सके। ठीक है, फिर इसके रिकमेंडेशन पे एसोसिएशन एक चार्टर आता है 1853 में। 1853 में एक चार्टर आता है। ठीक है, ठीक है, एक चार्टर आता है जिसमें 6 मेंबर ऐड करे जाते हैं, किसमें? गवर्नर जनरल की काउंसिल में फॉर लेजिस्लेटिव पर्पस। लेजिस्लेटिव मतलब क्या होता है, मुझे कोई बताएगा कमेंट सेक्शन में बताना। ठीक है, आया समझ में?
नेक्स्ट आती है डेक्कन एसोसिएशन 1852, ठीक है, डेक्कन एसोसिएशन 1852, ठीक है। British India Association of Kolkata was confined only to Bengal, ठीक है। जो ब्रिटिश एसोसिएशन ऑफ कलकत्ता थी वो सिर्फ बंगाल तक थी, लिमिटेड थी। But British India Association secretary, जो ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन के सेक्रेटरी थे देवेंद्र नाथ ठाकुर, वो ये चाहते थे कि एसोसिएशन को क्या करा जाए, उनकी फोटो, उनको क्या करा जाए, एक्सपेंड किया जाए, basically out of Bengal, beyond Bengal लेके जाए, ठीक है। तो द एम था ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन का to make representation of every part of British India to the British Parliament. आया समझ में? वो क्या था, एम था किसका, सेक्रेटरी जो थे कौन थे, देवेंद्र नाथ ठाकुर, ठीक है। तो फरवरी में, फरवरी के महीने में 1852 में एक्सपेंशन होता है ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन का, ठीक है, जो बंगाल से पुणे की तरफ जाती है और फिर वो क्या बनती है, डेक्कन एसोसिएशन। क्या बनती है, डेक्कन एसोसिएशन। और ये कहां बनती है, पुणे में। कौन से ईयर में, एटी फिफ्टी, 1852 में, ठीक है। Deccan Association did not last long and could not fulfill its objective of sending any mission or petition for suggesting reform to the upcoming Charter Act of 1853. ठीक है, ज्यादा टाइम तक डेक्कन एसोसिएशन टिक नहीं पाती है, ठीक है, ठीक है। तो लेकिन एक मुहिम छेड़ी जाती है कि हम वेस्ट की तरफ भी एक्सपेंड करें, तो उसको मद्देनजर रखते हुए जो आपका आज का महाराष्ट्र वाला एरिया है, यहाँ पर आपकी एसोसिएशन बनती है जिसको बोलते हैं डेक्कन एसोसिएशन, ठीक है। नेक्स्ट आती है आपकी मद्रास। अब हम आ गए मद्रास की तरफ, साउथ में मद्रास नेटिव एसोसिएशन, ठीक है। आफ्टर द एस्टेब्लिशमेंट, जब डेक्कन एसोसिएशन बन जाती है तो मद्रास में क्या होता है, मद्रास में बनती है नेक्स्ट मद्रास नेटिव एसोसिएशन, ठीक है, ठीक है। ये किसकी ब्रांच होती है, ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की। ये कब बनती है, ये फेब 1852 में बनती है। But within a few months its name was change to the Madras. किस नाम में कन्वर्ट हो जाती है बाद में, मद्रास नेटिव एसोसिएशन, ठीक है। तो ये क्या करेगी, इंडिपेंडेंट बॉडी रहेगी, parent of the parent body. जो पेरेंट बॉडी थी, ठीक है, पेरेंट बॉडी कौन सी थी याद है ना, ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन, वो उसकी पेरेंट बॉडी थी इसकी, और ये इंडिपेंडेंटली काम करेगी, ठीक है। तो इनका काम क्या होता था, इंडियन पिटीशन, पिटीशन भेजना पार्लियामेंट तक, ठीक है, पार्लियामेंट तक पिटीशन भेजना, इस तरीके जितने भी काम होते थे, बताया था ना कॉन्स्टिट्यूशनल एजिटेशन के थ्रू ही काम करते थे, तो उस तरीके से ही काम करती थी। लेकिन मद्रास नेटिव एसोसिएशन जो थी ना, it inspection possesses very little vitality and hardly hold upon the public mind and languished into obscurity after 1857. वो बहुत लिटली, बहुत इजीली नहीं क्या कर पाती है, लोगों के जो पब्लिक होती है, पब्लिक के माइंड में उसकी जो ऑब्जेक्टिविटी है वो खर पाती है, ठीक है, स्पेशली जब 1857 हो गया था। अब बोलोगे सर ऐसा क्यों, वाई? वो इसलिए है क्योंकि ये जो इसके जो फाउंडर्स थे वो एक ब्रिटिश लाइफस्टाइल जीते थे, वो थोड़े कॉन्स्टिट्यूशनल एजिटेशन वाले लोग थे, मतलब वो एक एलीट क्लास थी। मैं ये नहीं बोलूँगा वो ब्रिटिशर्स के सपोर्टर थे, बट वो एलीट क्लास थी। तो एक ना आपको पता होगा जब आप कनेक्ट करते हो किसी चीज से, मुझे एक बात बताओ, कोई चीज है, गांधी जी क्यों फेमस हुए, बाकी सबका इतना नाम क्यों नहीं होता? होता है, पर गांधी जी, हमें जब मॉडर्न हिस्ट्री याद करते हैं, आजादी याद करते हैं, तो हमें गांधी जी क्यों याद आते हैं? इसलिए याद आते हैं क्योंकि वो ग्राउंड से, उन्होंने ग्राउंड से जुड़ के चीजें करी है ना। सॉल्ट को क्यों चूज करा था? क्यों? क्योंकि सॉल्ट हर कोई यूज करता है, समझे? सॉल्ट हर कोई यूज करता है, इसलिए इसलिए वो पब्लिक के माइंड में बैठ पाए कि भाई हमारा कोई लीडर है, तभी उनको गांधी, बाबा, चमत्कारी, ऐसे ऐसे नामों से बुलाया गया, महात्मा, समझे? तो ये एक बहुत बड़ा रीजन होता है। फिर एक बॉम्बे में बनती है बॉम्बे बॉम्बे एसोसिएशन 1852 में, ठीक है, 1852 में वो बनती है, जिसका ऑब्जेक्टिव ये था कि reminding from time to time the government authorities in India और in England for the removal of existing evils. वही एग्जिस्टिंग जो इविल्स थे, याद है ना, जो हमने रिफॉर्म्स में पढ़ा था इससे पहले वाली वीडियो में, जिन्होंने नहीं देखी डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकता है। For the prevention of proposed measure which may be deemed injurious और for the introduction of enactment which may not tend to promote the general interest of all connected with this country, ठीक है। तो बॉम्बे एसोसिएशन थी, उसने क्या करा, पिटीशन सेंड करी ब्रिटिश पार्लियामेंट में to form a new legislative council, legislative council, parliament legislative council बनाई जाएगी, ठीक है, जहाँ पर क्या होगा, इंडियंस का रिप्रेजेंटेटिव होगा, इंडिया को भी रिप्रेजेंट करेगा, जो इंडियंस हैं उनका भी रिप्रेजेंटेशन जरूरी है ताकि वो अपने सोसाइटी के लोगों को क्या कर सके, रिप्रेजेंट कर सके, ठीक है। और उन्होंने policy of exclusion of Indians from the higher services, अब बोलोगे सर इसका मतलब क्या, उन्होंने कंडेम्ड किया बॉम्बे एसोसिएशन ने क्या, इंडियंस का हायर सर्विसेज, मतलब आईसीएस, इंडियन सिविल सर्विसेज, एक एग्जाम होता था, उसको एक्सक्लूज कर दिया गया था इंडियंस को उसमें से, तो उन्होंने इस चीज का क्या करा, कंडेम किया, उस चीज की निंदा करी। Lavish expenditure on post given to the Europeans, इस चीज पे भी वो कंडेम करा, ठीक है। बट जो एसोसिएशन थी वो लंबे टाइम तक क्या सर्वाइव नहीं कर पाई, ठीक है। लेकिन इन्होंने ना ये जितनी भी एसोसिएशन है गाइस याद रखना, इन एसोसिएशन की वजह से ना लोगों के अंदर एक वो आ गए थे कि हम कुछ कर सकते हैं, we are capable to do anything, हम एक, एक क्या कर सकते हैं, इंडियंस का रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए ब्रिटिशर्स कॉलोनी के टाइम पे कंपनी में, तो एक ऐसी मुहिम छेड़ी गई थी इन एसोसिएशन द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट आती है ईस्ट इंडिया एसोसिएशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पीवाईक्यू है ये, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बोलूँगा। 1866 में दादा भाई नौरोजी ने बनाई थी लंदन में, ये दादा भाई नौरोजी की फोटो, ठीक है, पारसी कम्युनिटी के थे दादा भाई नौरोजी, ठीक है, ठीक है। फिर बाद में इसकी कोलकाता, मद्रास और बॉम्बे में 1869 में ब्रांच खोली जाती है। तो बेसिकली ईस्ट इंडिया एसोसिएशन का ये एम था, ऑब्जेक्टिव ये था to discuss the problems and question related to India, to influence the British leaders toward the development of India. समझ रही हो, समझ में आ गया होगा कि इंडियंस की प्रॉब्लम्स को डिस्कस करा जाए, ठीक है, और क्या करा जाए, जो उनके लीडर्स हैं, ब्रिटिशर्स लीडर्स हैं, उनसे बात करें किसके डेवलपमेंट की, किसके, इंडिया की, ठीक है। फिर बाद में Dadabhai Naoroji also open branch in various important cities. ये बहुत इंपॉर्टेंट एसोसिएशन है क्योंकि इससे कई बार क्वेश्चन पूछा जा सका है, तो इसको याद रखना, पीवाईक्यू है गाइस, ठीक है।
फिर नेक्स्ट आती है आपकी पूना सार्वजनिक सभा, ठीक है, जो आपकी पूना में बनी थी 1867 में, 1867 में। और इसका देखो वही है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, serving as a bridge between government and the people. Government और गवर्नमेंट और ब्रिटिशर्स के बीच में क्या ब्रिज का काम करना, ताकि जो लोग हैं यहाँ के लोकल लोग हैं, ठीक है, और जो ब्रिटिशर्स हैं इनके बीच में क्या हो सके, कम्युनिकेशन का काम कर सके क्या, पूना सार्वजनिक सभा। हर एसोसिएशन का एक तरीके से मोटिव ये था, ठीक है, इसी एसोसिएशन और इसी ऑब्जेक्टिव के साथ हर एसोसिएशन खेल रही थी। फिर एक बनती है इंडियन लीग, ये भी पीवाईक्यू है और ये भी पीवाईक्यू है, याद रखना। ये आपसे ऐसे पूछा गया क्वेश्चन कि पूना सार्वजनिक सभा लिखा है, फिर दूसरी सार्वजनिक सभा लिखा है, फिर यहाँ पर आपको ना उनके ईयर दे दिए, फिर इनको मैच करना है, फिर ए बी सी डी करके पूछा गया है कि इनमें से कौन सा सही है, इसलिए ये मैंने चीज डाली है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आती है आपकी इंडियन लीग, जो शिशिर कुमार घोष ने स्टार्ट करी थी 1865 में, ये उनकी फोटो, ठीक है। एम क्या था इंडियन लीग का, to instil the feeling of nationalism की फीलिंग जगाना लोगों के अंदर, जो कहीं ना कहीं थोड़ी जगह, और इसी का निर्णय था क्या था, आईएनसी, ठीक है। फिर आती है आपकी Indian association of Kolkata, it's, it's, it is Indian association not British, ठीक है, याद रखना वो पहले वाली ब्रिटिश थी। ये भी पीवाईक्यू है, इसको फाउंड दो लोगों ने करा था, एक सुरेंद्र नाथ बनर्जी और एक आनंद मोहन बोस, 1876 में। जो फाउंडर थे इंडियन एसोसिएशन ऑफ कोलकाता के, discontent with the pro-landlord and conservative policy of the British India Association, that's why they established their new association. अब क्या होता है, जो पहले वाली थी ना, जो पहले वाली थी ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन, उससे और इनके थॉट्स क्या थे, थोड़े मैच नहीं कर पा रहे थे। क्यों? क्योंकि ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन जो थी वो प्रो लैंडलॉर्ड थी, ठीक है, वो सबके ग्रीवेंसेस को कवर नहीं कर रही थी, तो इसलिए ही एक अलग एसोसिएशन बनाई गई, इंडियन एसोसिएशन ऑफ कलकत्ता, जिसको स्टार्ट करा गया सुरेंद्र नाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस ने, कौन सी ईयर में, 1876 में, ठीक है। The association was aimed to unify Indian people on a common political program and create a strong public opinion on a political questions. तो जो इस, इस एसोसिएशन का एम था ना, वो ये था कि Indian people on a common political program and create a strong public opinion, मतलब जो पॉलिटिकल क्वेश्चंस होते हैं उस पे क्या लिया जाए, इंडियंस का ओपिनियन लिया जाए, मन माने तरीके से चीजें ना करी जाए, ठीक है। इसी इंटेंशन के साथ ईस्ट इंडिया क्या बनाई गई थी, इसी इंटेंशन के साथ इंडियन एसोसिएशन ऑफ कोलकाता बनाई गई थी। और स्टार्ट किसने करा था, सुरेंद्र नाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस ने। ये दोनों नाम याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पी वाई क्यू है। East India Association was also organized all India agitation known as civil service agitation after the formation. East India Association पढ़ी थी ना दादा भाई नौरोजी ने वाली, जो इससे पहले हमने पढ़ी, इन्होंने एक एजिटेशन स्टार्ट करी थी जिसको बोला गया बाद में सिविल सर्विस एजिटेशन, ठीक है।
फिर आती है आपकी बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन, जिसको स्टार्ट करा था फिरोज शाह मेहता, के डी तिलंग, बदरुद्दीन तैयब जी, ठीक है। और कौन सी ईयर में स्टार्ट करी थी? 1885 में, ठीक है। और किसकी पॉलिसीज के खिलाफ? लिटन और एल्बर्ट बिल के खिलाफ, ठीक है। एल्बर्ट बिल जो आया था उन दोनों के खिलाफ इनकी क्या, ये बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन बनाई गई थी, ठीक है। फिर आती है आपकी मद्रास महाजन, जिसको 1884 में बनाया जाता है, किसके द्वारा? वीरारंगवाचारी, पी आनंदाचार्यु और बी सुब्रमण्य अय्यर। ये इनकी फोटो, सुब्रमण्य अय्यर, ठीक है। Madras Mahajan was formed 1884 to coordinate the activities of local association and to provide a focus for the non-official intelligence. Spread of the theory of the presidency. It was founded by M V Raghavachari, G Ram Subramaniam Iyer and Anand Charlu. ठीक है, लोकल लोगों का एसोसिएशन एक तरीके से, ताकि लोकल लोगों के ग्रेवेंसेस को आगे तक पहुंचाया जाए, इसलिए मद्रास महाजन सभा बनाई गई थी, ठीक है। वही हर मैंने आप लोगों को बताया था, सबका मोटिव यही था। फिर इन द एंड आपकी आती है फाउंडेशन। देखो हमने जितनी भी एसोसिएशन पढ़ी ना, ये चीजें इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है कि इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि इनसे क्वेश्चन पूछा जाता है। लोग ना इस एसोसिएशन को मिस कर देते हैं, फिर एग्जाम में आता है तो फिर समझ नहीं आता कि कहाँ से पूछा गया है, ठीक है। तो इसलिए यही एसोसिएशन के बारे में पढ़ना जरूरी है। अब हम पढ़ रहे हैं थोड़ा foundation of Indian National Congress. देखो अब क्या करा हुआ था, एसोसिएशंस तो बन गई थी, एसोसिएशंस ने अलग अलग मोटिव थे, किसी का कोई, किसी ने ब्रिज का काम किया, किसी ने नेशनलिज्म की फीलिंग जगाई, किसी ने कुछ किया। तो इससे क्या हुआ, लोगों के अंदर एक वो चीज जगी, पब्लिक माइंड, पब्लिक ओपिनियन ये बना कि हम कुछ कर सकते हैं। बाद में लमसम करके सारी एक करके बनाई गई इंडियन नेशनल कांग्रेस, सारी एक करके बनाई गई क्या, इंडियन नेशनल कांग्रेस, ठीक है। In later 1870s and later 1880s, a solid ground had been prepared for the establishment of All India Organization, जो एक पूरे इंडिया लेवल पे खेलेगी। क्यों? क्योंकि जितनी भी थी ना वो सब पर्टिकुलर एरिया पे लिमिटेड थी। कोलकाता वाली देख लो, मद्रास वाली देख लो, बॉम्बे वाली देख लो, ये एक पर्टिकुलर एरिया तक लिमिटेड थी। तो इन सबको मर्ज करके बाद में एक ऑल इंडिया लेवल पे ऑर्गेनाइजेशन बनाने का फैसला हुआ, जिसको हम आज इंडियन नेशनल कांग्रेस के नाम से जाते हैं। और 1885 में इसकी स्थापना हुई। और किसने इसकी स्थापना करी? एक retired English civil servant A U Home, जो कहाँ के थे? कानपुर के सिविल सर्वेंट थे, ठीक है, बहुत एक इंटेलेक्चुअल इंसान थे। इसी को देखते हुए फिर फर्स्ट सेशन होता है इंडियन नेशनल कांग्रेस का 1885 में, यूसी की फोटो है, ठीक है। अब रीजन क्या था इंडियन नेशनल कांग्रेस को बनाने का? सेफ्टी वेल्व थ्योरी हमने बात करी थी ना। There is a theory that A U Home form the Congress with the idea that it would provide to a safety valve for releasing the growing discontent of the Indians. To this end he convinced Lord Dufferin not to obstruct the formation of the Congress. The extremist leader like Lala Lajpat Rai believed in the safety valve theory. Even the Marxist historian conspiracy theory was offspring of the safety valve notion. अब मैं बताता हूँ सेफ्टी वेल्व थ्योरी क्या थी। बेसिकली सेफ्टी वेल्व थ्योरी का मतलब ये था, जो कौन मानते थे? लाला लाजपत राय। इनका ये मानना था कि जो एयू होम था, जो एयू होम था वो एक रिटायर्ड इंग्लिश सिविल सर्वेंट था, उसने ही इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना करी ताकि क्या कर सकें, जो एक डिसकंटेंट बिल्ड हो गया था किसके बीच में, ब्रिटिशर्स और इंडियंस के बीच में, तो उस चीज को एक सेफ्टी तरीके, सेफ लेवल पे, ठीक है, एक सेफ्टी लेवल पे उस प्रेशर को निकालने के लिए, मैनेज करने के लिए एक क्या बनाई जाए, एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई जाए, ठीक है, जिसको आज हम आईएनसी के नाम से जानते हैं। तो इसी थ्योरी पे बिलीव करते थे कौन, लाला लाजपत राय। उनका यह मानना था कि कांग्रेस जो है वो एक सेफ्टी वेल्थ थ्योरी की तरह इस आइडिया पे बनाई गई है, ठीक है, ठीक है। और इसी चीज को देखते हुए, इसी चीज को देखते हुए क्या हुआ था, इसी चीज को देखते हुए एयू होम ने कन्विंस कर लिया था लॉर्ड डेफरिन को कि कांग्रेस को बनाने से ना रोका जाए, समझ रहे हो। Organisation expression for Indian demands, modern Indian student dispute that the idea of safety valve in their opinion Indian National Congress represent the urge of the, देखो याद रखना, urge of the politically conscious Indian to set up a national body to express the political and economical demands of the India. ये किसने कहा है? हिस्टोरियन बिपिन चंद्रा। उन्होंने, उनका यही मानना था कि Congress leader use A U Hume, Congress leader use A U Hume as a catalyst. Catalyst क्या होता है? आग लगती है ना, फायर को जो एक और आग बढ़ जाए उस चीज को बोलते हैं कैटलिस्ट। आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा कैटलिस्ट, ठीक है। तो ए जो बिपिन चंद्र थे उनका मानना था कि जो कांग्रेस लीडर थे उन्होंने एयू होम को इसलिए करा ताकि वो क्या कर सके, कैटलिस्ट का काम कर सके, सबको साथ ला सके। ये एयू होम, ये कानपुर के एक्स सिविल सर्वेंट थे उस टाइम के। ऑब्जेक्टिव क्या थे इंडियन नेशनल कांग्रेस का? एक पैन इंडिया ऑर्गेनाइजेशन बनेगी, democratic nationalist movement pan India level पे खेलने के लिए, ये मैंने आपको पहले बता दिया है। पॉलिटाइज, पॉलिटिकली एजुकेटेड पीपल, क्यों? क्योंकि हर सभा में, हर एसोसिएशन में पॉलिटिकल एजुकेटेड पीपल थे। इससे क्या हो गया, अवेयरनेस जगेगी, तो जो कॉलोनियल एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है पॉलिसीज का, वो क्या एक साथ मिलके इंडियंस मांग सके, ठीक है। To this end Congress focus on demanding increasing representation councils, Indianization of civil servants. Anti colonialism, anti colonialism, anti colonialism develop and propagate anti colonial nationalist ideology, promote friendly, याद रखना, promote friendly relation among nationalist political worker from the different parts of the country. ये तीन, pan India organisation, politically educate people, anti colonisation, ठीक है, इस तरह के क्या थे इनके एम थे। Forward looking political and economic programme, चौथा एम, ठीक है, ताकि पॉलिटिकल और इकोनॉमिक प्रोग्राम क्या एक लेवल पे कर सके, यूनिफाई कर सके पूरे इंडिया लेवल पे, और in the end promote nationalism, promote nationalism, ठीक है। ये था एक बहुत बड़ा मोटिव। आया समझ में? I hope you guys like it. मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।